Hello friends, welcome to STUDY TRICKS। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्टैटिक जीके का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, भारत के प्रमुख कृषि अनुसंधान के बारे में। दोस्तों, इसे हम ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे और ऐसी ट्रिक है आप एक बार वीडियो देख लेंगे, आप लाइफ में कभी नहीं भूलेंगे। फ्रेंड्स, आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो, आपको स्टैटिक जीके से क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलते हैं। तो ये शोध संस्थान का इस पार्ट नंबर वन है, इसमें हम ट्रिक देखेंगे और ऐसी ट्रिक देखेंगे रिवीजन की आपको ज़रूरत कभी नहीं पड़ेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला हमारा है केंद्रीय गेहूं अनुसंधानशाला। दोस्तों, ये कहाँ पर है? पूसा के अंदर। कहाँ पर है? पूसा के अंदर। अब आप इसे ध्यान कैसे रखेंगे, याद कैसे रखेंगे? दोस्तों, आपने देखा होगा जब गेहूं खंदे, गेहूं की खंदाई होती है मशीन से, तो एक ओर से गेहूं निकलते हैं, दूसरी ओर से क्या निकलती है? भूसा निकलती है। क्या निकलती है? भूसा। तो भूसा से को रिलेट कर सकते हैं आप पूसा से। भूसा पूसा सेम साउंड दे रहा है, तो आप इस तरह से इसको ध्यान रख सकते हैं। केंद्रीय गेहूं अनुसंधान का शाला कहाँ पर है? पूसा, यानी कि भूसा। I hope आप इस तरह से आसानी से याद रख पाएंगे। अगला है केंद्रीय इंजीनियरिंग संस्थान, तो ये कहाँ पर है? भोपाल के अंदर। अब इसे कैसे ध्यान रखेंगे? दोस्तों, हमारे देश के अंदर बहुत सारे इंजीनियरिंग इंजीनियर लोग बेरोजगार हैं, इंजीनियरिंग करके बेरोजगारी में रहते हैं। तो आप अगर इंजीनियर हैं दिल पे ना लें, मैं सिर्फ ट्रिक से याद करने के लिए बता रहा हूँ। तो इंजीनियरिंग करने के बाद स्टूडेंट का क्या बच जाता है? भोपा बच जाता है। तो भोपा, इंजीनियर लोगों का भोपा बच जाता है इंजीनियरिंग करने के बाद, उन्हें जॉब बहुत मुश्किल से मिलती है। तो इस तरह से रिलेट करके आप ध्यान रख सकते हैं। केंद्रीय इंजीनियरिंग संस्थान कहाँ पर है? भोपाल में। अगला है केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पर है? इज्जत नगर में। अब इसे कैसे ध्यान रख सकते हैं? तो पक्षी, दोस्तों पशु पक्षी हैं जितने भी, हमें क्या करना चाहिए? इनकी हमेशा इज्जत करना चाहिए। अगर ये प्यासे हैं तो इन्हें पानी पिलाना चाहिए, और अगर ये भूखे हैं तो इन्हें दाना डालना चाहिए। तो आप इससे रिलेट कर सकते हैं, जितने भी पक्षी हैं हमें इनकी क्या करना चाहिए? इज्जत करना चाहिए। मुझे उम्मीद है आप इस तरह से याद रखेंगे तो आसानी से याद रख पाएंगे। अगला है केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान, तो ये कहाँ पर है? हिसार के अंदर। अब इसे कैसे याद रख सकते हैं? दोस्तों, भैंस हमें जो दूध देती है, दूध से घी मक्खन आदि मिलता है और ये हमारे बहुत काम का होता है फ्रेंड्स। तो भैंस ना कि हमारी इतनी हेल्प करती है, तो हमें भैंस के संग क्या नहीं करना चाहिए? हिंसा नहीं करना चाहिए। क्या नहीं करना चाहिए? हिंसा। तो आप देख सकते हैं हिंसा और हिस्सा, तो इस तरह से आसानी से आप इसे रिलेट कर सकते हैं। भैंस के साथ हमें हिंसा नहीं करना चाहिए। उम्मीद है आपको ये याद हो चुका होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान, तो ये कहाँ पर है? मखदूम के अंदर। अब इसे कैसे याद रख सकते हैं? दोस्तों, बकरी का दूध होता है मक्खन की तरह। जब हम बकरी का दूध दूहते हैं तो क्या कैसा निकलता है? मखदू, मक्खन की तरह। तो मख से रिलेट कर सकते हैं मक्खन को, तो मखदू, बकरी का दूध मखदूम, मखदूध की तरह होता है, मक्खन की तरह होता है। तो आप इस तरह से इसे रिलेट करके आसानी से याद रख सकते हैं।
अगला है केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान, तो ये कहाँ पर है? अंबिका नगर में। अब इसे कैसे ध्यान रख सकते हैं दोस्तों? जो हमें ऊन मिलती है किससे मिलती है? भेड़ से मिलती है। भेड़ से क्या मिलती है? ऊन मिलती है। अब ऊन से हम बहुत सारे प्रोडक्ट बनते हैं, जैसे स्वेटर वगैरह, गर्म कपड़े बनते हैं। किससे बनते हैं? ऊन से बनते हैं। जब ऊन, जब किसी जो स्वेटर वगैरह बनाता है उससे पूछते हैं कि कुछ बचा है, तो वो क्या कहता है? सब बिक गया, यानी सब कुछ बिका, अम बिका। तो आप रिलेट कर सकते हैं बिका, इसके अंदर बिका दिख रहा है, तो आप इससे इस तरह से रिलेट करके आसानी से याद रख सकते हैं कि अब सब कुछ बिका। अगला है केंद्रीय खारा जल मत्स्य पालन संस्थान, तो ये कहाँ पर है? चेन्नई में। अब इसे कैसे याद रख सकते हैं दोस्तों? अगर मत्स्य पालन करना है आपको खारे जल में, तो खारे जल में जब मत्स्य पालन होता है तो मछलियों को क्या होता है? मछलियों को चैन नहीं पड़ता है। तो चैन नहीं, चैन नहीं, चैन नहीं पड़ता है। तो इस तरह से आप रिलेट कर सकते हैं कि खारे जल में मत्स्य पालन करने पर मछलियों को क्या होता है? चैन नहीं पड़ता। तो चेन्नई से रिलेट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आप इस तरह से आसानी से इसे याद रख पाएंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं, अगला दिया गया है केंद्रीय शुष्क भूमि अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पर है? हैदराबाद में। अब इसे कैसे ध्यान रख सकते हैं दोस्तों? दोस्तों जितने भी किसान होते हैं अपनी फसल को जब बोते हैं तो उनके दिल में ये डर रहता है कि उनकी फसल कैसी हो, कैसी ना हो, शुष्क ना हो, यानी कि उसके अंदर पानी की पानी की मात्रा मौजूद रहे, तो शुष्क ना हो, तो उन्हें इस बात का डर है। क्या है? है डर, है डर। तो इस तरह से रिलेट कर सकते हैं, है डर, है हैदरा लिखा है तो आप इसे रिलेट कर सकते हैं है डर। किसानों को यही डर है कि उनकी भूमि, उनकी फसल कैसी हो, उनकी फसल पर भूमि शुष्क ना हो। तो आप इस तरह से इसे रिलेट करके आसानी से याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट है केंद्रीय बागानी फसल अनुसंधान संस्थान। अब ये कहाँ पर है? कोसरगोड में। अब इसको तो कैसे ध्यान रख सकते हैं दोस्तों? जितनी भी बागानी फसल होती हैं उनकी बहुत ज़्यादा खिदमत करते हैं और उसमें कोई भी ऐसा वैसा बंदा जब घुस जाता है तो क्या करता है, बा, बागान मालिक क्या करता है, उन्हें कोसने लगता है। तो कोसने से आप रिलेट कर सकते हैं कोस। तो बागानी फसल में घुसने पर मालिक क्या करता है, कोसने लगता है। तो कोसर गोड, इस तरह से रिलेट करके इसे आसानी से ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट हमारा केंद्रीय ताज़ा जल मत्स्य पालन संस्थान कहाँ पर है? भुवनेश्वर में। शुष्क कहाँ पर था? आपको मैंने बताया था शुष्क कहाँ पर था, चेन्नई के अंदर था वो। अब ये है केंद्रीय ताज़ा जल मत्स्य पालन संस्थान कहाँ पर है? भुवनेश्वर। तो मछलियों को अनकंफर्टेबल फील होता है किसमें? शुष्क जल में या खारे जल में? और ये कैसा है? ताज़ा जल। तो ताज़ा जल कैसा है? ताज़ा जल में मछलियाँ क्या समझती हैं? अपना भवन समझती हैं। ये भवन से रिलेट कर सकते हैं भुवन, भुवनेश्वर को। तो भवन, भवन, इस तरह से रिलेट करके आसानी से इसको ध्यान रख सकते हैं।
अगला है मखना विकास शोध संस्थान, कहाँ पर है? दरभंगा में। अब इसे कैसे ध्यान रखेंगे दोस्तों? मखना से रिलेट कर सकते हैं मक्खन को। मक्खन खाकर विकास और शोध के लिए क्या करना पड़ता है? दर दर भागना पड़ता है। दरभंगा यानी दर दर भागा, तो दर दर भागने से विकास और शोध शोध होती है मक्खन खाकर। तो इस तरह से आप इसको रिलेट करके आसानी से ध्यान रख सकते हैं। अगला है केंद्रीय आम शोध संस्थान, कहाँ पर है दोस्तों? ये लखनऊ के अंदर। अब इसको कैसे ध्यान रख सकते हैं? तो दोस्तों लखनऊ को क्या कहते हैं? नवाबों का शहर। और नवाब लोगों को क्या पसंद है? आम। तो इस तरह से इसके ध्यान रख सकते हैं कि नवाबों को क्या पसंद है? आम। उम्मीद है आप इस तरह से आसानी से इसको हमेशा के लिए याद रख पाएंगे। अगला हम देखते हैं केंद्रीय औषधि एवं सुगंधित पादप संस्थान, तो ये कहाँ पर है? ये भी हमारा लखनऊ के अंदर है। अब इसको कैसे ध्यान रख सकते हैं? अगर दोस्तों आपसे पूछा जाए कि हमारे देश में या दुनिया में औषधि कितनी तरह की होती हैं, तो आप नहीं बता पाएंगे। अब अगर आपसे पूछा जाए सुगंधित पादप कितने तरह के होते हैं, तो आप भी ये भी नहीं बता पाएंगे, क्योंकि ये लाखों तरह के होते हैं। कैसे होते हैं? लाखों तरह से। तो लाख से रिलेट कर सकते हैं लख, यानी लाखों तरह के। तो लखनऊ केंद्रीय औषधि सुगंधित पादप संस्थान किस तरह कहाँ पर है? लखनऊ के अंदर। उम्मीद है आप इस तरह से रिलेट करके आसानी से याद रख पाएंगे। अगला है केंद्रीय जूट तकनीकी शोध संस्थान, कहाँ पर है? कोलकाता में। तो आप इसे कैसे ध्यान रख सकते हैं दोस्तों? जब जूट बनता है तो उसे काता जाता है, तो जूट काता, जूट काता कहाँ पर? कोलकाता। तो आप इस तरह से इसको ध्यान रख सकते हैं। अगला है केंद्रीय नारियल शोध संस्थान, कहाँ पर है? कोसरगोड। कहाँ पर है? कोसरगोड में। अब इसे कैसे ध्यान रख सकते हैं फ्रेंड्स? किसी भी चीज़ का जब उद्घाटन होता है तो हम क्या करते हैं? नारियल को फोड़ते हैं। तो नारियल को कसकर मारना चाहिए तभी फूटेगा, क्योंकि नारियल होता है मजबूत। तो नारियल कसकर, इस तरह कोसर से आप रिलेट कर सकते हैं, कसकर, नारियल को कसकर मारो, कसकर मारेंगे तभी नारियल फूटेगा, वरना नारियल नहीं फूटेगा। तो इस तरह से रिलेट करके आसानी से इसको ध्यान रख सकते हैं। अगला है केंद्रीय तंबाकू शोध संस्थान, कहाँ पर? ये राजमुंद्री में। अब इसे कैसे ध्यान रख सकते हैं फ्रेंड्स? तंबाकू जो कोई खाता है तो जब मुंह चलाता है तो इस तरह करता है, इस तरह की रिएक्शन देता है कि जैसे कि उसी का राज है चारों ओर, इस तरह की रिएक्शन देता है, चाहे भले को वो उसका मुंह बंदरी की तरह लगे, बंदरी से आप रिलेट कर सकते हैं मुंदरी को, चाहे उसका मुंह कैसा लगे बंदरी की तरह। तो इस तरह से आसानी से रिलेट करके याद रख सकते हैं। फ्रेंड जो लोग तंबाकू खाते हैं तो वो अपने दिल पे ना लें, बस याद करने के लिए बता रहा हूँ। अगला देखते हैं हम केंद्रीय चावल शोध संस्थान, तो ये कहाँ पर है? कटक के अंदर। अब इसे कैसे ध्यान रख सकते हैं? चावल, अगर आप कच्चे चावल चबाएंगे तो कटकट बोलते हैं, कैसे बोलते हैं? कटकट। तो इस तरह से इसे रिलेट करके आसानी से याद रख सकते हैं। अगला है केंद्रीय गंजा गन्ना प्रजनन संस्थान, तो ये कहाँ पर है? कोयम्बटूर में। अब इसे कैसे याद रख सकते हैं दोस्तों? जब गाँवों के अंदर आप लोग टूर पर जाते हैं तो कहाँ जाते हैं? जंगल के अंदर जाते हैं।
शहर के अंदर तो आप कहीं भी जा सकते हैं, लेकिन जंगल के अंदर, गांव के अंदर आप कहाँ जाते हैं? जंगल पर जाते हैं टूर के अंदर। कोई भी, कोई से रिलेट करें, कोई भी टूर पर जाता है और खाता क्या है? गन्ना, क्योंकि खेत जंगल में खाने के लिए सबसे ज़्यादा ये क्या होता है? गन्ना होता है, खाते हैं। तो कोई भी टूर पर जाता है तो क्या खाता है? गन्ना। तो इस तरह से इसको रिलेट करके आसानी से याद रख सकते हैं। उम्मीद है आपको ये याद हो चुका होगा। अगला है केंद्रीय शाक भाजी प्रजनन केंद्र, तो ये कहाँ पर है? कुल्लू में। अब इसे कैसे ध्यान रख सकते हैं? कुल्लू, तो कुल्लू किस तरह का लग रहा है? जैसे उल्लू। दोस्तों अब इसे कैसे याद रख सकते हैं? कुल्लू उल्लू। तो शाक भाजी अगर आप नहीं खाएंगे तो आपकी बुद्धि कैसी रहेगी? उल्लू की तरह। कैसी रहेगी? उल्लू की तरह। इसलिए आपको शाक भाजी ज़रूर खाना है, तभी आपका दिमाग तेज़ होगा, वरना आप उल्लू की तरह बने रहेंगे। तो इस तरह से इसको रिलेट करके आसानी से याद रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं, अगला दिया गया है केंद्रीय कंदीय फसल शोध संस्थान, तो ये कहाँ पर है? तिरुवनंतपुरम में। दोस्तों जो कंदीय फसल होती हैं, तो कंदीय फसल के लिए क्या करना होता है? हमें अंत तक, अंत तक पूरी देखभाल करना होती है। तो आप इसे इस तरह से याद रखेंगे कि कंदी फसल के लिए हमें पूरा अन-, अंत तक, तो अनंत यानी अंत तक, अंत तक पूरा ध्यान रखना पड़ता है। तो कंदी फसल के लिए हमें अंत तक पूरा ध्यान रखना पड़ता है, तभी हमारी फसल अच्छी होती है। तो केंद्रीय कंदी फसल शोध संस्थान कहाँ पर है? तिरुवनंतपुरम में। तो उम्मीद है आप इस तरह से इसे याद रखेंगे तो हमेशा के लिए याद रख पाएंगे। फ्रेंड्स, ये थे बीस शोध संस्थान जिसे मैंने ट्रिक से आपको बताया। ये इसका पार्ट नंबर बने। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। अच्छा लगा तो मैं इसके जल्द से जल्द जितने पार्ट हैं सारे प्रोवाइड कराऊंगा और आपको ट्रिक से बताऊंगा। तो उम्मीद है आपको ये सारे याद हो चुके होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलेंगे हम इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।